साथ शेयर करूँगी ankurit moong के laddu जिनमें हमने flavor के लिए डाले हैं कुछ spices. साबुत मूंग के फायदे तो सभी जानते हैं कि मूंग में बहुत protein, fibre, vitamins and minerals होते हैं और ये low in calories, fat, sodium होते हैं। और अगर हम ankurit moong की बात करें तो अनस्प्राउटेड मूंग की बजाय ये कहीं अधिक पौष्टिक होते हैं और आसानी से डाइजेस्ट हो जाते हैं। हमने पहले भी बहुत सी sprouts recipes चैनल पे अपलोड की हैं, जैसे sprout sandwich, sprouts kachori, sprouts चीला, और इन रेसिपीज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए laddu बनाना शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई रेसिपीज के अपडेट्स मिलते रहें। साथ ही अपने सुझाव मेरे चैनल पे कमेंट करके देना ना भूलें। और इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। To watch this video in English, link is given in the description box. Laddu बनाने के लिए मैंने लिए हैं एक Cup ankurit moong. मूंग को अंकुरित करने के लिए पानी में मूंग को भिगो करके रखें आठ घंटे के लिए, और जब मूंग फूल जाए तब पानी निकाल दें और मूंग को उसी बोल में ढक करके रखें। दो दिन में मूंग अंकुरित हो जाएँगे। अब इन ankurit moong को धोएँगे और पीस लेंगे। जरूरत लगे तो एक दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। फिर एक पैन में मूंग का पेस्ट डालें और इसमें डालें वन फोर्थ Cup घी और मध्यम आंच पर इसे भुनें। अगर आप नॉन स्टिक पैन में बना रहे हैं और घी नहीं डालना चाहते हैं तो घी थोड़ा कम भी डाल सकते हैं या इसे बिना घी के भी बना सकते हैं, पर घी से इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। जब ये भुन जाएगा और इसका पानी सूख जाएगा तब इस तरह से ये दिखने लगेगा। फिर इसमें छह सात बादाम कस करके या काट करके डालें और वन थर्ड Cup नारियल का चूरा डालें। फिर इसे एक मिनट तक चलाते हुए भून लें और फिर गैस बंद कर दें और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दें। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसमें डालें आधा Cup पिसी हुई चीनी और हाथ से अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें ताकि चीनी पूरी तरह से मूंग के मिश्रण में मिल जाए। अब इसमें डालेंगे one fourth cup condensed milk. Condensed milk वैसे ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह थोड़ा सा दूध या मावा भी मिला सकते हैं, पर Condensed milk से flavor बहुत अच्छा आता है। फिर Condensed milk डाल करके भी इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें flavor के लिए डालेंगे वन फोर्थ चम्मच इलायची पाउडर, दो लौंग पिसी हुई, वन फोर्थ चम्मच जायफल पाउडर और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर। इन्हें भी अच्छी तरह से मिला लें और फिर थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेकर के उसके laddu बनाएँ। फिर इन लड्डुओं पर एक एक Pista लगा करके गार्निश करें। तो ankurit moong के laddu बनकर के तैयार हैं। Condensed milk ने इनमें बहुत रिचनेस ला दी है, साथ ही जो spices हमने डाले हैं उनसे इसका टेस्ट कई गुना और बढ़ गया है। तो टेस्टी और हेल्दी ankurit moong के laddu बनकर के तैयार हैं। आप इन्हें बनाएँ और अपने अनुभव मेरे चैनल पे कमेंट करके जरूर बताएँ। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया।